So it's time to work from home. Yes, finally आपके according work from home job आ चुकी है और not only work from home, एक स्पेशल चीज़ भी इसके साथ इंटीग्रेट करी है, वो है विदाउट स्किल। बिल्कुल ठीक सुना आपने। जनरली काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं कि sir due to some reason वो बी टेक, I T skill या मैं नॉन I T skill की भी बात करूँ तो उसके अंदर वो नहीं कर पाए। वो कुछ भी रीज़न हो सकता है, शायद उन्होंने एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन नहीं करी या जो वो स्किल वो कर रहे थे वो उसको इतना अच्छे से बिल्ड नहीं कर पाए। पर विदाउट अ स्किल अगर मैं आपको कहूँ इंटरनेशनल टॉप एमएनसी के अंदर आपको job मिल रही है, बेसिकली स्टार्टअप है पर ये एक इंटरनेशनल स्टार्टअप है और यहाँ पे आपको कैसे job मिलेगी, एक बड़ा क्वेश्चन मार्क आपके मन में भी आया ना, उसी क्वेश्चन मार्क का सोल्यूशन है ये वीडियो। इसी वीडियो में मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कशन करूंगा कि कैसे आप fresher work from home international level पे विदाउट अ कोर स्किल इस job को ले सकते हैं। वन बाय वन सारे स्टेप बताऊंगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, प्रोफाइल क्या है, क्या skill set, minimum skill set आपके पास होना चाहिए और किस तरीके से आपको इस job को अप्लाई करना है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इस वीडियो को उस पर्सन के साथ जरूर शेयर करें जिसको job की नीड है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट Revolut की। Revolut एक स्टार्टअप है जो कि बेस है यूके में और बेसिकली जैसे अपना इंडिया का पेटीएम है ना, जहाँ पे हम पेटीएम मतलब एक ट्रांजेक्शन करते हैं, transaction related to your finance. Yes, ये एक फिनटेक स्टार्टअप है Revolut, जहाँ पे आप फाइनेंस से रिलेटेड काफ़ी सारे ट्रांजेक्शन करते हैं, not only you, internationally level पे। तो यहाँ पे support स्पेशलिस्ट ब्रैकेट में आपका इंग्लिश आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे निकली है job. तो support स्पेशलिस्ट जैसे टाइटल से क्लियर होता है कि they are the lot of customer base और उन सभी कस्टमर को सपोर्ट आपको देना है। और इंग्लिश इसलिए लिखा गया है जैसे मैंने स्टार्टिंग में फोकस किया इंटरनेशनल, तो यह एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक इंग्लिश के अंदर अच्छी कमांड आपकी होनी चाहिए और ये डेडिकेटली job आपकी स्किल के बेस पे और जिसके अंदर एक स्किल इंग्लिश होने वाला है। यहाँ पे मैं डिमांड नहीं कर रहा कि आपको डिजिटल मार्केटिंग या डाटा एंट्री में टाइपिंग, एम एस ऑफिस या एक्सेल आना चाहिए, पर इंग्लिश इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि एचआर भी कहे भैया सैलरी कितनी लोगे। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ रिक्वायरमेंट्स लिखी गई हैं जो मैं वन बाय वन आपको एक्सप्लेन करता हूँ। द फर्स्ट पार्ट आपकी यहाँ पे ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए। फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं पर minimum qualification is graduation. International language है तो यू कैन अंडरस्टैंड, इतनी तो डिमांड करेंगे ही करेंगे। तो देन आफ्टर आप इंग्लिश लेवल पे, एक्सपर्ट लेवल पे, प्रोफिशिएंट लेवल पे होने चाहिए, ये मैंडेटरी पार्ट रखा गया। एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल आपके होने चाहिए। देखो एक्सीलेंट की बात हो रही है, जनरली जब इंग्लिश की डिमांड कम होती है तो मैं आपको बहुत आराम से बता देता हूँ इंग्लिश कम भी है चल जाएगा, पर यहाँ नहीं चलेगा। डेडिकेटली इंग्लिश की डिमांड करी गई है और दैट्स अ बिग रीजन कि आपको जो सैलरी पैकेज है बहुत अच्छा मिलने वाला है। यू कैन कंसिडर ऐसे थर्टी फाइव फोर्टी थाउजेंड, पर डिपेंड किस पे करेगा, आपके इंटरव्यू पे, तो वो अच्छे से आपको देना है। अब ये नहीं है मैंने चालीस हज़ार बोल दिए तो आप एच आर से लड़ जाओ कि चालीस हज़ार दो, हमें तो चालीस हज़ार बताए गए थे। हो सकता है आपका इंटरव्यू का लेवल थोड़ा कम हो, बाईस पच्चीस मिले, हो सकता है आपका अच्छा हो पैंतालीस हज़ार तक आपको मिले। It's totally depend on your interview.
देन आफ्टर आपका स्ट्रॉन्ग रिटर्न स्किल भी होने चाहिए and great numeracy and IT skill भी आपके पास होने चाहिए। अब आपका हो गया सर आपने तो स्किल की बात नहीं करी तब आईटी स्किल मांग रहे हो। यार यहाँ पे मैं बेसिक नॉलेज की बात कर रहा हूँ, डेडिकेटली बीटेक स्टूडेंट की बात नहीं कर रहा। देन आफ्टर आपका strong attention to detail and analytics skill होने चाहिए। अब ये इसलिए है चूँकि फिनटेक स्टार्टअप है, नंबर्स इज एवरीथिंग, तो इस चीज़ पे इन्होंने फोकस करा है। देन आफ्टर आपका एम्पैथी एंड लव होना चाहिए, हेल्पिंग पीपल, चूँकि आप सपोर्ट स्पेशलिस्ट, सपोर्ट स्पेशलिस्ट के अंदर आपको वो सारी प्रॉब्लम दिखने वाली है जो एक कस्टमर को आती हैं। वो कहेगा मेरा कार्ड नहीं चल रहा, कोई पर्सन कहेगा सर मैंने ट्रांजेक्शन करी थी पर वो रिफ्लेक्ट नहीं कर रही, एक कहेगा मैंने यहाँ पे विड्रॉ के लिए अप्लाई करा पर विड्रॉ अकाउंट में नहीं आया। तो थोड़ा सा आपका हेल्पिंग नेचर होना चाहिए जिससे आप एक काइंड हार्टेड सॉफ्ट स्किल में पर्सन से बात करके उसकी प्रॉब्लम को प्रोएक्टिवली तरीके से सोल्यूशन दे पाएँ। तो ये यहाँ पे थी इसकी minimum requirements. I know very well आपके अंदर ये रिक्वायरमेंट्स है and yes you can get a job. Then after आपका अगर कुछ पहले का एक्सपीरियंस है तो आपके लिए एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। देन आफ्टर आपका मल्टीपल लैंग्वेज, तो नॉट ओनली इंग्लिश, अगर आपको किसी देश की कंट्री की फ्रेंच, जर्मन या इंडिया की भी कोई भाषा आती है तो एक्स्ट्रा एडवांटेज आपको मिलने वाले हैं। देन आफ्टर आपको यहाँ पे एल वन रिमोट जॉब होने वाली है। रिमोट मतलब आपका work from home होता है, तो एल वन रिमोट जॉब है, it's means work from home, remote आपका work from home ही होता है। उसके बाद आप क्लिक करेंगे अप्लाई फॉर दिस जॉब पे और आपका इंटरफेस इस टाइप का खुलेगा। अब यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन आप फिल कर लोगे, कोई डाउट नहीं। उसके बाद आता है प्रोफाइल, अगर आप लिंक्डइन से कनेक्ट करना चाहें, इस चीज़ को थोड़ा सा समझिए। अब ये जो कंपनी है ना, इनका सारा काम कैसे होता है, ऑनलाइन। अगर आप ऑनलाइन एक्टिव हैं तो आपको पता है कि मार्केट में ट्रेंडिंग पे क्या चल रहा है, और इसी चीज़ को कैप्चर करने के लिए इन्होंने यहाँ पे आपकी लिंक्डइन प्रोफाइल और साथ में अगर आप ट्विटर पे हैं, गिटहब पे हैं और किसी और भी आईडी पे हैं तो आप यहाँ पे शेयर कर सकते हो। डेफिनेटली शेयर करिएगा, खाली मत छोड़िएगा। ट्राई टू अंडरस्टैंड, जितना ज़्यादा आप डाटा डिलीवर करोगे एचआर को, एचआर को लगेगा you are the perfect and suitable candidate. Then after आप सबमिट कर लोगे अपना एप्लीकेशन, अगर आपका रिज्यूम शॉर्टलिस्टेड होता है तो एचआर आपको कॉल करेगा। देन आफ्टर आपके चार इंटरव्यू मान के चलिए, बेसिकली चार राउंड होंगे, एक ही इंटरव्यू का पार्ट होगा, आपका असेसमेंट होगा, आपका इंग्लिश के रहेगा, आपका यहाँ पे वर्ड्स एंड राउंड भी होगा, आपसे कुछ वर्ड्स बुलवाए जाएंगे, यहाँ पे आपके कुछ वर्ड्स आपको सुनाएंगे और वही वर्ड आपको उसी एसेंट के में उनको बोलने हैं। जंबल वर्ड्स भी आपके यहाँ पे हो सकते हैं। इस तरीके से आप इस इंटरव्यू को क्लियर करके इस जॉब को ले सकते हैं। अब जल्दी से कमेंट सेक्शन में आइए और मुझे बताइए आप में से कितने लोग इस जॉब को अप्लाई कर रहे हैं, और अगर आप इस जॉब को अप्लाई कर रहे हैं तो प्रिपरेशन के साथ कर रहे हैं, विदाउट प्रिपरेशन, क्योंकि ये जानना भी बहुत ज़रूरी है। क्योंकि मैंने कुछ वीडियो निकाली, जो रियलिटी है वो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। लोगों ने अप्लाई करा और नीचे मुझे कमेंट करा, सर मैंने आपके कहने पे पचास जॉब में अप्लाई कर दिया, जॉब नहीं मिली। अब मैं बड़ा कंफ्यूज, यार इतना टैलेंटेड पर्सन पचास जॉब के डिफरेंट टाइटल में वो अप्लाई कर पा रहा है, इसकी क्वालिफिकेशन कितनी अच्छी होगी, इसको कितनी नॉलेज होगी, इसको जॉब क्यों नहीं मिली। मैंने यहाँ पे कॉल करा, मतलब आप ही के एक पर्सन को कॉल करा और फिर मुझे बाद में रियलाइजेशन हुआ उसकी क्वालिफिकेशन थी बी कॉम।
वो भी ओपन से, और हर job के अंदर वो अप्लाई करने में तुले हुए थे। उनको पता ही नहीं कि job का डिस्क्रिप्शन क्या है, उनके लिए वो job उनकी करियर ओरिएंटेड है, उनसे रेलिवेंट है या नहीं है। बस वो एक ही चीज़ कह रहे थे, सर job दिलवा दो, सर job दिलवा दो। अब मैंने उनको एक चीज़ बहुत क्लियरली बोली, job उसको मिलती है जो job के लायक होता है, उसको नहीं मिलती जो job मांगता है। तो इस चीज़ को आप भी समझिए, अपने स्किल को इम्प्रूव करिए। आप स्किल को कैसे इम्प्रूव करेंगे, उसके लिए आपको एक बहुत सिंपल सी चीज़ बता रहा हूँ, career guidance with industry expert, एक सीरीज़ जो मैंने स्टार्ट करी थी और सिर्फ आपके लिए, जिसका मैं लिंक आई बटन में शेयर कर रहा हूँ, जहाँ पे एक्सपर्ट पर्सन आधे आधे घंटे की वीडियो है, वो बता रहे हैं कि वो उस लाइफ में उस माइलस्टोन को कैसे अचीव कर पाए जो आप चाहते हैं। तो उनकी जर्नी से, उनकी आधे घंटे की वीडियो की जर्नी से ना आप काफ़ी सारी चीज़ें ऐड ऑन कर सकते हो अपनी लाइफ में, और ये सारी चीज़ें ना आपको हेल्प करेगी एक अच्छी job लेने में और करियर को बिल्ड करने पे। कभी भी लाइफ में प्रॉब्लम आए ना, उसकी जड़ पे काम करो, ऊपर ऊपर से काम मत करो। तो जड़ पे काम करने के लिए थोड़ा सा डेडिकेटली टाइम यूट्यूब पे एजुकेशन को दो, जिससे आपको ये job बहुत ईजिली मिल सकती है। तो जल्दी से कमेंट करते रहिए। मैं सचिन चौहान आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। But till then, keep learning, keep growing and keep watching JBR.